प्यारे बच्चों लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर दो।
वेलकम स्टूडेंट, यहाँ मिसिंग टर्म हमें फाइंड करनी है। हमने मान लिया मिसिंग टर्म, एक मिसिंग टर्म को हमेशा वेरिएबल से, वेरिएबल्स होते हैं आपके ए बी सी डी, कोई सा भी सिंबल दे दो, मैंने एक्स सिंबल दे दिया। वेरिएबल जिनकी वैल्यू चेंज होती रहती है, मतलब हमेशा बदलती है, वो फिक्स वैल्यू नहीं रहती, यानी अननोन क्वांटिटी है ना, वो कोई सा भी नंबर हो सकता है। और ये जो कहलाते हैं कांस्टेंट कहलाते हैं, इनकी वैल्यू फिक्स है। तो हमें यहाँ पे एक वैल्यू फाइंड करनी है जिसे यहाँ रखने पे, और ये जो वैल्यू है ना सिंगल डिजिट नंबर या आपके क्या होगा बच्चों, पॉजिटिव नंबर होगा, ठीक है, सिंगल डिजिट या पॉजिटिव नंबर होगा। तो आपको यहाँ नंबर रखना है सिंगल डिजिट, यानी zero to nine. Single digit कहाँ तक होती है, जीरो टू नाइन। तो ये नंबर पॉजिटिव जीरो से पॉजिटिव नाइन तक का होगा, मतलब वन टू थ्री बीच में जो भी नंबर्स हैं, zero one two three four five six seven eight nine. तो ये रखना है आपको, और आपको बताना है कि यहाँ क्या नंबर रख रहे हो आप कि जिससे जो नंबर, पूरा नंबर जो फॉर्म होगा ना फाइव डिजिट का, वो थ्री से डिविजिबल हो जाए। आपको यहाँ पे एक बार स्मॉलेस्ट रखनी है और एक बार ग्रेटेस्ट रखनी है, ठीक है, एक बार छोटी वैल्यू रखनी है और एक बार बड़ी वैल्यू रखनी है, और दो, एक बार छोटी वैल्यू रख के एक फाइव डिजिट का नंबर फॉर्म होगा, एक बार बड़ी वैल्यू रख के, और दोनों ही नंबर जो फॉर्म होंगे वो थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। तो देखो थ्री का रूल क्या होता है बच्चों, sum of digit, sum of digit, sum यही होता है ना थ्री का rule. X plus six plus seven plus two plus four, sum आ गया thirteen fifteen nineteen, x plus nine तीन, है ना। ये जो सम आया है ये किसके बराबर आना चाहिए, ये जो सम आया है बच्चों ये बराबर आना चाहिए किसके, ये थ्री या थ्री के मल्टीपल्स होना चाहिए, है ना। तो थ्री या थ्री के मल्टीपल्स होना चाहिए। तो हमने मान लिया ये सम अभी किसके बराबर आ रहा है, थ्री के बराबर आ रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ से हम वैल्यू निकालते हैं ट्रांसपोजिशन करके, पक्षांतरण करके, पॉजिटिव वैल्यू उधर जाएगी तो यहाँ आ गया आपके नेगेटिव। नेगेटिव में से कुछ पॉजिटिव हटाते हो ना तो नेगेटिव आंसर ही आता है। में से पॉजिटिव वैल्यू हटाओगे तो यहाँ पे आंसर आपका नेगेटिव आएगा। क्यों आ रहा है? क्योंकि बड़ी वैल्यू नाइनटीन है और नाइनटीन का साइन नेगेटिव है, इसलिए आंसर आपके नेगेटिव में आ रहा है और नेगेटिव सिक्सटीन आ रहा है। बट मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सिंगल डिजिट है और पॉजिटिव वैल्यू आना चाहिए, तो ये तो माइनस सिक्सटीन आ गया, तो ये आ गया नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है। अब हम क्या करते हैं, थ्री के मल्टीपल्स रखते हैं, ठीक है। अब हम क्या रख के देख रहे हैं बच्चों, थ्री के मल्टीपल्स। थ्री का मल्टीपल होता है सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, तो अब ये रख के देखते हैं, ठीक है। अब हमने सिक्स रख के देखा, अब ट्रांसपोजिशन किया, ये पॉजिटिव वैल्यू राइट साइड आएगी तो नेगेटिव हो गई, ठीक है, इक्वल्स टू, ये देखो इक्वल्स टू का साइन है, ये राइट साइड कहलाती है इसकी और ये लेफ्ट साइड में है अभी, ये दोनों लेफ्ट साइड में और ये सिक्स राइट साइड में। तो ट्रांसपोजिशन किया नाइनटीन प्लस नाइनटीन का ट्रांसपोजिशन सिक्स की साइड किया तो नेगेटिव हो गया, माइनस नाइनटीन में से प्लस का सिक्स हटाया तो माइनस का थर्टीन आएगा, क्योंकि नाइनटीन बढ़ा है, नाइनटीन का साइन नेगेटिव है इसलिए आंसर का साइन भी नेगेटिव आ रहा है। तो ये फिर नॉट पॉसिबल क्योंकि तो नेगेटिव वैल्यू आ गई और टू डिजिट नंबर आ रहा है। अब नेक्स्ट मल्टीपल रखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट मल्टीपल यानी नाइन, थ्री थ्री जा नाइन। अब फिर वही ट्रांसपोजिशन नाइन माइनस नाइनटीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस टेन, नॉट पॉसिबल, ये भी क्या है आपके पॉसिबल नहीं है। फिर नेक्स्ट आपने मल्टीपल रखा थ्री का माइनस, सॉरी थ्री का नेक्स्ट मल्टीपल ट्वेल्व, ठीक है, तो एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व माइनस नाइनटीन, माइनस का सेवन, सिंगल डिजिट नंबर तो आया लेकिन नेगेटिव आया तो नॉट पॉसिबल, ठीक है, ये भी आपका क्या है पॉसिबल नहीं है। अब नेक्स्ट मल्टीपल रख दिया फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन है ना, फिफ्टीन ट्रांसपोजिशन किया, माइनस का नाइनटीन हो गया, पॉजिटिव वैल्यू उधर जाके माइनस का फोर आया, ये भी नॉट पॉसिबल, सिंगल डिजिट तो आया लेकिन ये क्या है नेगेटिव वैल्यू आ रही है। नेक्स्ट मल्टीपल रख देते हैं, है ना, अब क्या रख दिया एटीन, एक्स की वैल्यू आ गई एटीन माइनस नाइनटीन यानी माइनस का वन, ये भी नॉट पॉसिबल क्योंकि हमें तो पॉजिटिव वैल्यू चाहिए और सिंगल डिजिट चाहिए। तो अब नेक्स्ट मल्टीपल रखा आपने ट्वेंटी वन, ठीक है, ट्वेंटी वन माइनस नाइनटीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू। तो देखो हमें सबसे पहले क्या चाहिए था, इस ब्लैंक पोजीशन पे स्मॉलेस्ट डिजिट, तो हम, अ, सबसे छोटी से छोटी डिजिट क्या रख सकते हैं टू। जैसे ही हम इस एक्स की वैल्यू टू रखते हैं, है ना, तो ये जो नंबर फॉर्म हो रहा है फाइव डिजिट, ये पूरा नंबर आपके थ्री से डिविजिबल होगा, है ना। आपको डिवाइड करके बता देता हूँ, वैसे मैंने आपको जो फर्स्ट मेथड सिखाया था उसमें डिवाइड करके बता दिया था, ठीक है, कि x की स्मॉलेस्ट जो हम, अ, वैल्यू रखते हैं, अ, x की टू, तो हमारा जो नंबर फॉर्म होता है वो थ्री से डिविजिबल होगा। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, टू और नेक्स्ट डिजिट उतारी ट्वेंटी सेवन हो गया, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, जीरो बचा, नेक्स्ट डिजिट उतारी टू, थ्री की टेबल में टू जीरो टाइम्स जाएगा, रिमाइंडर बचा टू, नेक्स्ट डिजिट उतारी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। देखिए फुली डिवाइडेड हो गया, है ना। अब हमको ग्रेटेस्ट, अम, वैल्यू निकालनी है, ग्रेटेस्ट डिजिट फाइंड करनी है एक्स की, है ना, जिसे हम यहाँ ब्लैंक के प्लेस पे रखें तो वो फाइव डिजिट नंबर जो फॉर्म होगा ग्रेटेस्ट वैल्यू एक्स की रखने पे वो भी थ्री से डिविजिबल हो। तो हम मूव करते हैं आगे नेक्स्ट मल्टीपल पे, ट्वेंटी वन तक तो हमने रख दिया, अब हम ट्वेंटी फोर रख के देखते हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, हम एक्स की वैल्यू, ओ, सॉरी थ्री का नेक्स्ट मल्टीपल ट्वेंटी फोर रख रहे हैं। तो यहाँ एक्स की वैल्यू आ गई बच्चों आपके पास फाइव, ये भी पॉसिबल है, है ना। और आगे रख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ग्रेटेस्ट नहीं हो सकती, इससे आगे भी पॉसिबल है। नेक्स्ट मल्टीपल रखा ट्वेंटी सेवन, ये भी पॉसिबल है, बट आगे और बड़ी से बड़ी वैल्यू फाइंड करनी है ना मेरे एक्स की, तो और भी बड़ी से बड़ी वैल्यू पॉसिबल है। कब तक पॉसिबल है देखो आपको अभी समझ आता जाएगा। आपने ट्वेंटी सेवन रखा है ना, अब सॉरी ट्रांसपोजिशन करना था हमें, तो x equals to twenty seven minus nineteen, x की वैल्यू आ गई एट। एक बार आगे और रख के देख लेते हैं कोई पॉसिबल वैल्यू है क्या बड़ी से बड़ी। तो अब नेक्स्ट मल्टीपल रखा थर्टी, तो जैसे ही आप थर्टी रखते हो तो बच्चों देखो अब आपका टू डिजिट नंबर स्टार्ट हो गया है। पॉजिटिव वैल्यू तो आ रही है लेकिन टू डिजिट वैल्यू आना स्टार्ट हो गई, तो अब आपको आगे रखने की और कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। ये तो पॉसिबल नहीं है हमें, क्योंकि x की वैल्यू सिंगल डिजिट और पॉजिटिव वैल्यू चाहिए थी। तो अब ग्रेटेस्ट से ग्रेटेस्ट हम क्या रख सकते हैं, ये पॉसिबल है, ये तो पॉसिबल थी लेकिन ये तो एक अदर वैल्यू है। ग्रेटेस्ट वैल्यू कौन सी हो गई हमारी, ये हमारे हो गई कौन सी ग्रेटेस्ट, जो x की डिजिट, x की जगह डिजिट रखेंगे ना ग्रेटेस्ट डिजिट, वो है एट, है ना। जैसे ही आप नंबर में, है ना, जो ब्लैंक था उसमें एट रखते हो तो जो ये फाइव डिजिट नंबर फॉर्म हुआ वो थ्री से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो आपको मैंने प्रीवियस मेथड में ये करके बता दिया था, डिवाइड करके दिखा दिया था, लेकिन फिर भी आपको एक बार फिर से करके बता देते हैं। थ्री टू जा सिक्स, टू रिमाइंडर बचा, नेक्स्ट डिजिट उतारी ट्वेंटी सिक्स, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर बचा टू, ओके। नेक्स्ट डिजिट उतारी सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, रिमाइंडर बचा जीरो, नेक्स्ट नंबर उतारा टू, थ्री की टेबल में टू जीरो टाइम्स, रिमाइंडर बचा टू, नेक्स्ट डिजिट उतारी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। तो जैसे ही आप ए एक्स की ग्रेटेस्ट वैल्यू रखते हो एट, तो जो नंबर फॉर्म होगा five digit eight six seven two four, वो थ्री से डिविजिबल हो जाएगा, है ना। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा बच्चों। Thank you.
Video देखने के लिए आप सभी प्यारे बच्चों का धन्यवाद।